हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ रिजवाना सिंधी, स्वागत है आपका Classic Tadka में। तो आज हम बनाने वाले हैं Street Food Style pav bhaji, जो बहुत मज़े की बनती है और ये सभी की फेवरेट होती है। अगर आपके यहाँ तवा नहीं है तो बिगर तवे के आप किस तरह से pav bhaji बनाएं, वो भी Street Food Style और बहुत ही बढ़िया टेस्ट। तो चलिए फिर बिना स्किप किए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। ये ऐसी डिश है जो आप कहीं भी कोई भी पार्टी फंक्शन में आप बना सकते हो। ये बहुत झटपट से बनकर रेडी हो जाती है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं pav bhaji बनाना। ये हमने सब सब्जियां रेडी कर ली है। ये मैंने देखिए एक किलो आलू ले लिए हैं, जिसको मैंने इस तरीके से कट कर लिया है। ये मैंने पत्ता गोभी लिया है 500 ग्राम और ये मैंने हरे मटर लिए हैं, वो भी 350 ग्राम है। 500 ग्राम फ्लावर है और 250 ग्राम कैप्सिकम है। ये सभी चीज़ों को हम अच्छे से धोकर वॉश कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। देखिए सभी सब्जियों को हमने वॉश कर कर एक पतीले में ले लिया है और ये हमने कुकर ले लिया है। कुकर के अंदर हम सब्जियां ऐड कर देंगे। देखिए सभी सब्जियों को देखिए हमने कुकर में डाल दिया है और लास्ट में हम इसमें टेस्ट के हिसाब से नमक डालेंगे। और नमक डालने के बाद हम थोड़ा सी आधा ग्लास जितना पानी ऐड करेंगे। ज़्यादा पानी का इस्तेमाल अभी नहीं करेंगे हम बॉईल करने में। और कुकर को बंद कर देंगे और तीन से चार सीटी लगा लेंगे। ये मैंने दूसरा कुकर ले लिया है, उसमें हम आलू जो कट किए हैं वो डाल देंगे। आलू को हम अलग बॉईल करेंगे और उसमें भी नमक डालेंगे टेस्ट के हिसाब से और थोड़ा सा हम इसमें पानी ऐड करेंगे और कुकर को हम बंद कर देंगे और इसे भी तीन से चार सीटी हम लगा लेंगे। इसी तरह से हम दोनों सब्जियां अलग-अलग बॉईल कर लेंगे। और ये कुछ मसाले हैं। ये मैंने 500 ग्राम जितनी प्याज चॉप कर ली है। ये लहसुन लिया है, 100 ग्राम जितना लहसुन का पेस्ट है। तीन से चार बड़ी साइज़ के नींबू का रस निकाल लिया है। स्वाद के मुताबिक नमक है। ये pav bhaji का मसाला है। ये कश्मीरी लाल मिर्चें हैं, ये नॉर्मल मिर्चें हैं और ये हल्दी पाउडर है। और ये मैंने 500 ग्राम जितने टमाटर लिए हैं, जिसको मैंने चॉप कर लिया है। अब देखिए ये मैं आलू और सभी सब्जियों को मिक्स कर लिया है और अच्छे से मैसर की मदद से इसको अच्छे से मैश कर लूँगी। देखिए इस तरीके से ये अच्छे से मैश हो चुका है। अब हमने एक बड़ा सा पॉट ले लिया है। पॉट के अंदर हम इसमें बटर ऐड करेंगे सबसे पहले और इस तरीके से बटर को चारों तरफ फैला लेंगे और उसी में हम इसमें तेल भी ऐड करेंगे। आधा हम बटर लेंगे और आधा तेल का इस्तेमाल करेंगे और वो अच्छे से गर्म हो जाएगा। तेल डालने से क्या होता है कि बटर जल नहीं जाता और अच्छे से गर्म हो जाएगा। उसके बाद सबसे पहले हम इसमें प्याज ऐड करेंगे और प्याज को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए हमने सभी प्याज इसमें डाल दी है और गैस की फ्लेम को मीडियम स्लो रखेंगे। प्याज को हमें ज़्यादा नहीं पकाना है और प्याज थोड़ी सी ट्रांसपेरेंट हो जाए उसके बाद सबसे पहले हम इसमें लहसुन का पेस्ट रेडी किया है। ये हमने 100 ग्राम जितना लहसुन का पेस्ट रेडी किया है वो हम इसमें डाल देंगे।
और उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और चम्मच चलाते हुए उसको अच्छे से भूनेंगे। अब देखिए लहसुन की अच्छी सी खुशबू आ चुकी है। उसके बाद हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे और टमाटर को भी अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। टमाटर और प्याज को हम अच्छे से पकाएंगे। टमाटर और प्याज को हमें ज़्यादा नहीं पकाना है। देखिए हमने दो मिनट तक अच्छे से पकाया है, टमाटर का कलर आ चुका है। उसके बाद सबसे पहले हम इसमें pav bhaji का मसाला ऐड करेंगे। तीन से चार चम्मच हमने pav bhaji मसाला ऐड किया है एवरेस्ट का। आप जो चाहे वो ले सकते हो मसाला, कोई भी कंपनी का ले सकते हो, उससे टेस्ट में कुछ फ़र्क नहीं आएगा। और मसाला डालने के बाद उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। उसके बाद ये मैंने हल्दी पाउडर लिया है, वो हम ऐड कर देंगे एक चम्मच। दो चम्मच लाल मिर्च का पाउडर लिया है और ये दो चम्मच कश्मीरी लाल मिर्चें हैं, वो भी हम इसमें डाल देंगे। ये और स्वाद के मुताबिक नमक डालेंगे। मिर्ची आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। कश्मीरी लाल मिर्च से सिर्फ कलर आएगा, उससे ती, उसका तीखापन नहीं होता है। और देखिए अच्छे से मिक्स हो चुका है। और गैस की फ्लेम को हम स्लो ही रखेंगे और उसको अच्छे से भूनने देंगे। और लास्ट में जब अच्छे से भुना जाएगा मसाला, उसके बाद जो हमने सब वेजीज जो बॉईल करके रखे हैं वो हम इसमें ऐड कर देंगे और उसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे चम्मच चलाते हुए। देखिए बढ़िया सा कलर आ चुका है भाजी में और सब सब सब्जियों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। और थोड़ा सा हमने कुकर में पानी डालकर वो भी डाल दिया है। और लास्ट में हमने जो नींबू का रस निकाल के रखा था वो भी हम इसमें डाल देंगे। और मैसर की मदद से फिर से हम सभी सब्जियों को अच्छे से मैश कर लेंगे। देखिए आप इसे जितना भी चाहो अपने हिसाब से मैश कर सकते हो। देखिए अब लास्ट में हम इसमें कोथमीर डाल देंगे और कोथमीर डाल कोथमीर डालने के बाद फिर से इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। और अच्छे से मिक्स हो जाने के बाद अगर आपको इस टाइम पे ये थोड़ा ज़्यादा लगता है तो हम थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे इसमें। मैं आधा ग्लास फिर से पानी इसमें ऐड करूँगी, क्योंकि मुझे ज़्यादा थिक लगा इसलिए मैंने थोड़ा सा पानी और ऐड किया। और फिर से मैसर की मदद से फिर से सब्जियों को अच्छे से मैश कर लूँगी। देखिए अब ये हमारी भाजी रेडी है गर्मा गर्म खाने के लिए। तो आप चाहो तो इसके ऊपर बटर डाल सकते हो अभी, लेकिन अभी इस पर हम तड़का लगाएंगे। अब हमने ये तड़का लगाने के लिए ये ले लिया है। उसके अंदर हम 50 ग्राम जितना ऑयल फिर से डालेंगे और उसको अच्छे से गर्म होने देंगे। अच्छे से गर्म हो जाएगा उसके बाद जो हमने कश्मीरी लाल मिर्च ली है वो हम एक चम्मच इसमें ऐड करेंगे और गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और तड़के को उस पर डाल देंगे। माशाल्लाह से बहुत बढ़िया खुशबू आ रही है और बहुत मज़े का बना है। और लास्ट में हम इस पर फिर से कोथिमीर डाल देंगे। देखिए अब गैस की फ्लेम को हमने बंद कर दिया है, तो ये गर्मा गर्म खाने के लिए रेडी है। ये हमने 50 ग्राम जितने लहसुन लिए हैं जिसका पेस्ट रेडी कर लिया है। उसमें मैं एक चम्मच चाट मसाला ऐड करूँगी और एक चम्मच जितना pav bhaji मसाला ऐड करेंगे हम इसमें। देखिए और उसके बाद इन दोनों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे इसमें।
देखिए अच्छे से मिक्स करा है हमने। ये हम चटनी जो हम पाव लेंगे उसका मसाला किस तरह बनाते हैं वो मैं आपके साथ शेयर आगे करूँगी, आप देखते जाइए। देखिए हमने एक तवा ले लिया है, उसको अच्छे से हम गर्म कर लिया है। उसके अंदर हम थोड़ा थोड़ा करके तेल ऐड करेंगे। देखिए थोड़ा सा तेल हमने ऐड किया है और जो हमने लहसुन की चटनी रेडी की है वो हम इस पर डालेंगे इस तरीके से। और उसमें लाल मिर्च का पाउडर हमने जो कश्मीरी लाल मिर्च है वो भी इसमें ऐड किए हैं। और इस तरीके से देखिए पाँव को इस तरह से हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। ये पाँव बहुत मज़े के लगते हैं लहसुन वाले। देखिए मैं आप आगे आपको फिर से बताती हूँ। देखिए फिर से हमने पैन में तेल ले लिया है और तेल गर्म हो जाने के बाद सबसे पहले हम जो लहसुन की चटनी है वो डालेंगे इसमें और उसके बाद कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर इसमें ऐड करेंगे और उसको अच्छे से फैला लेंगे। और पाँव की जो स्लाइस होती है वो हमने ली है। देखिए इस तरीके से हम उसको फैलाते हुए मसाले वाले पाँव कर लेंगे इस तरीके से। ये बहुत मज़े के बनते हैं, भाजी के साथ बहुत टेस्टी लगते हैं। तो ये हमारे पाँव भी गर्मा गर्म रेडी है। देखिए हमारा गर्मा गर्म pav bhaji street food style ready है खाने के लिए। तो आप भी इसे इंजॉय करें और गर्मा गर्म भाजी पे इस पर आप बटर डाल दें तो और भी मज़ा आएगा खाने के लिए। और सलाद के लिए आप जो भी खाना पसंद करो, हमने पत्ता गोभी, प्याज और टमाटर चॉप किए हैं। देखिए इस पर हमने बटर डाल दिया है और नींबू डालकर आप इसे इंजॉय करें, बहुत मज़े का और बहुत बढ़िया लगता है। तो आप भी बनाइए और अपनी फैमिली को खिलाइए। और कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए कि आपको Street Food Style pav bhaji की Recipe कैसी लगी। और नई नई Recipe जानने के लिए मेरी चैनल Classic Tadka के साथ बने रहिए। और अगर आप मेरी चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने मेरी चैनल Classic Tadka को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ आप सबसे रिक्वेस्ट है कि Classic Tadka को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। दुआओं में याद कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।
वीडियो अच्छी लगी तो सब्सक्राइब करो ऐसे और bell Notification ऑन करो ऐसे और फिर लाइक करो ऐसे।